हेलो फ्रंट मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है आज हम बनाने वादे हैं औले का मुरब्भा तो चलिए बिना टाइम वेश्ट की रेसिपी को स्टार्ट कर देते हैं यहां पर मैंने औला ले लिया है यह कच्छा औला है इसे अच्छी तरीके से हमने दो कर पोच दिया है यहां हमने टोप में पानी रख दिया है गरम करने के लिए एक एक करके सारे औले के पीसे को हम यहां पर पानी में डाल देंगे और गैस को रखेंगे हाई फ्लेम पर इसे बॉइल होने देंगे 10 से 15 मिनट के लिए यहां पर देखिए हमने हाई फ्लेम पर गैस को रख दिया आप काफी तरीके से बॉइल हो रहा है आप चाहे तो बीच बेच में छला कर हैं आप जाए तो ज्हे से चेक कर सकते हैं नहीं गया टोड़व में प्लेइम पर कर दे रहे हुँ मैं से त्व 20 मिनट ड़कर कला कोई तो चलिए चेक करते हैं दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो ओला काफी अच्छी तरीके से हो चुका है अब हम गैस को कर देंगे बंद अब एक एक करके सारे पीसिस को हम प्लेट में निकाल लेंगे और इसे रख देंगे पास से छे मिनट के लिए ठंडा होने के लिए ताकि ये नॉर्मल टम्टेजर पर आ जाए तो चलिए पास से छे मिनट के बाद हम देखते हैं तो यहां देखिए ओला काफी अच्छी तरीके से पक चुका है और काफी अच्छी तरीके से इसमें कट भी आ गया है जो कि मैंने इसमें कट नहीं लगाया था मैंने यहां पर knife से बिल्कुल कट नहीं किया है आप देख सकते हैं बहुत यह अच्छी तरीके से से यह एक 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 पीस बाहर निकल रहे है यह देखिए यह काफी अच्छी तरीके से हमारा ओला पक चुका है तो ओला अच्छी तरीके से थंड़ा हो चुका है एक फोक की मदद से हम इस तरीके से बहुत ही नजदीक नजदीक से फोक से इस तरीके से हम होल कर लेंगे ताकि जो हमारा शक्कर का पाक है वो अच्छी तरीके से औले में मिक्स हो जाए मैं इस तरीके से बिलकुल नहीं करूंगी बस मैं आपको दिखाने के लिए इस तरीके से फॉक का इस्तमाल कर रहे हूं क्योंकि मैंने ओला 15 मिन तक बॉयल किया है तो काफी अच्छी तरीके से अलग-अलग पीसेस हो चुके हैं अगर आपकी अलग में इस तरीके के पीसेस नहीं हुए तो आप फॉक से इस तरीके से होल कर सकते हैं यहां मैंने एक वाटी शकर ले लिया थोड़ा सा गुड़ से हमारे अलग का टेस्ट काफी अच्छा आता है आप चाहे तो खले शकर में भी बना सकते हैं तो शकर डाल के तो इसे अब हम इसे रखेंगे गैस पे यहां बगात हैरा डात अगर में हाइए बखाल पर बखेंगे हुआ उप मेलेनगे सन्हिक गायी** तो हम इसे लगातार चलाते रहेंगे तब तक चलाते रहेंगे जब तक शक्कर अच्छी तरीके से गल लजाए तो देखे धीरे धीरे शक्कर अच्छी तरीके से गल चुका है हमने इसे लो फ्लेम पे ही रखा है यह देखिए आउले को हम लो फ्लेम पे करीबन 10 मिनट तक पकाएंगे ताकि जो शक्कर का पाख है वो आउले के अंदर अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए यहाँ पे मैंने एक छोटी लाइची लिये उसे दरदरा कर दिया है यहीं पे मैंने लिया है एक छोटा तुकणा सेना नमक इसे भी हम डाल देंगे सेना नमक से भी हमारे ओले का काफी अच्छा टेश्ट आता है बहुत ज़्यादा सेना नमक का इस्तमाल नहीं करना है बस एक चुटकी से कम, डाल कर अच्छी तरीके से कर देंगे mix, तो यहां पर हम एक बार चेक कर लेते हैं, तो आउला हमारा लगबग यहां पर पक चुका है, आप लोग देख सकते हैं, अलग-अलग पीसेस भी हो गए हैं, अब हम गैस को कर देंगे बंद, यहां हमारा आउला बनकर रेडी है, देखिए, इद्दम जूसी और बहुत ही आसान तरीके से, तो आप लोग भी इस तरीके से अपनी घर में आउला मुरबग जरूर बनाई है, यहां हमारा आउला मुरबग काफी जूसी बना है, वैसे आउला सेहत के लिए काफी अच्छा होता है, मौसम के हिसाब इसे खाना चाहिए, यह बालों के लिए भी काफी फाइदे मन्द होता है, तो देखिए कैसे अलग अलग पीसे हो गया है, मैंने इसे नाइप से बिलकुल कट नहीं किया था, अगर आप लोग को मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, सस्क्राइब, शेयर क करना बिलकुल ना भूले, साथी में बेल आइकन क्लिक कर कर,